यूट्यूब आखिर 1 के लॉन्ग वीडियो व्यूज और 1 के शॉर्ट वीडियो व्यूज पर कितना पैसा देता है? देखो यार, जब भी कोई यूट्यूब स्टार्ट करता है तो उसका पहला सवाल यही होता है कि भाई आखिर मैं यूट्यूब से कितने पैसे कमा सकता हूँ। और यूट्यूब शॉर्ट्स आने के बाद तो ये सवाल और ज्यादा मैटर करता है कि ज्यादा अर्निंग हम किससे कर सकते हैं, क्योंकि एट the end हमें अपनी वीडियो से पैसा ही तो कमाना है। एंड मैं अपने चैनल पर लॉन्ग और शॉर्ट्स दोनों तरह की वीडियोस अपलोड करता हूँ और मेरी अर्निंग भी दोनों से होती है। तो मैं तुम्हें एक एग्जैक्ट नंबर बता सकता हूँ कि यूट्यूब मुझे हर हजार व्यूज पर कितना पैसा देता है, जिससे तुम एक रफली आइडिया लगा सकते हो कि तुम यूट्यूब से कितना कमा सकोगे। बट पहले हम ये डिस्कस कर लेते हैं कि यूट्यूब से पैसा आखिर बनता कैसे है। वेल, यूट्यूब ने मोनेटाइजेशन के लिए क्राइटेरिया सेट किया है 1000 सब्सक्राइबर्स के साथ 4000 घंटे का वॉच टाइम या फिर 10 मिलियन short views. और जब तुम ये क्राइटेरिया पूरा कर लेते हो तो तुम यूट्यूब पार्टनर प्रोग्राम को ज्वाइन कर लोगे, यानी कि अब तुम्हारी वीडियोस पर एड्स आना शुरू हो जाएंगी और उस एड से जो रेवेन्यू बनेगा यूट्यूब उसका एक पार्ट तुम्हें भी देगा। अब एक फैक्टर पर हमारी अर्निंग सबसे ज्यादा मैटर करती है जो कि हमारे चैनल की निश, because निश के हिसाब से ही सीपीएम और आरपीएम डिसाइड होते हैं। बट ये सीपीएम और आरपीएम क्या है? Well, CPM means cost per mile. अब एडवर्टाइजर्स यूट्यूब पर अपनी एड्स रन करने के लिए हर हजार व्यूज पर यूट्यूब को जो पैसा देते हैं उसे सीपीएम कहते हैं। और यूट्यूब हमारी वीडियोस में हर हजार व्यूज पर हमें यानी कि क्रिएटर्स को जो पैसा देता है उसे आरपीएम यानी कि रेवेन्यू पर माइल कहते हैं। अब जैसे फाइनेंस, फिटनेस और टेक ये हाई पेइंग निशेज है, क्योंकि इन निशेज में सीपीएम हाई होता है, जिसकी वजह से यूट्यूब भी क्रिएटर को हाई आरपीएम देता है। एंड वही व्लॉगिंग और एंटरटेनमेंट निशेज में सीपीएम और आरपीएम दोनों लो होते हैं। अब मेरा चैनल यूट्यूब एजुकेशन से रिलेटेड है जो कि ना तो ज्यादा हाई है और ना ही ज्यादा लो। तो let's check out that how much YouTube paid me for 1K long video views and 1K short video views. So मैं आ चुका हूं अपने यूट्यूब स्टूडियो के डैशबोर्ड में। अब मैं यहां से कंटेंट को सिलेक्ट करूंगा और यहाँ पर मेरी जितनी भी वीडियोस हैं इनमें से मैं अपनी मोस्ट पॉपुलर वीडियो को सिलेक्ट करूंगा, क्योंकि जो मोस्ट पॉपुलर वीडियो होगी उसमें एग्जैक्ट डेटा शो होगा कि आखिर मुझे कितने पैसे बने और कितना आरपीएम और कितना सीपीएम मिला है। अब मेरी ये जो वीडियोस है ये मेरे चैनल के मोनेटाइजेशन शुरू होने से पहले डाली थी, लेकिन मेरी ये वीडियो मेरे चैनल के मोनेटाइजेशन शुरू होने के बाद डाली गई है, तो इस वीडियो में एग्जैक्ट डेटा होगा। तो let's check out the analytics of this video. So as you can see कि मेरी इस वीडियो पर अभी तक 5,22,000 व्यूज हैं और मेरी इस वीडियो ने मुझे 16,000 घंटों का वॉच टाइम दिया है एंड अप्रोक्सीमेटली 3,000 सब्सक्राइबर्स भी गेन हुए हैं। अब देखते हैं कि इन 5,22,000 व्यूज पर इस वीडियो ने मुझे कितने पैसे कमा कर दिए। सो हम चलेंगे यहाँ रेवेन्यू के सेक्शन में एंड you can see कि अभी तक इस वीडियो ने 191.71 डॉलर्स कमा कर दिए हैं। अगर हम इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करें तो ये बनता है करीबन 15,910 के करीब, यानी कि लगभग 16,000। और मेरी ये वीडियो डेली की 2 या 3 डॉलर की एवरेज देकर जाती है। बट अब हम ये देखते हैं कि मुझे 1000 व्यूज पर कितना सीपीएम और कितना आरपीएम दिया गया। अब यहाँ नीचे आएंगे तो यहाँ पर एक सेक्शन है how much advertisers पे, जिसका मतलब है सीपीएम। और आप देख सकते हो कि मेरी इस वीडियो का सीपीएम है 0.78 डॉलर, जिसे अगर हम इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करें तो वो बनता है करीबन चौंसठ रुपीस। और अगर आरपीएम की बात की जाए तो यूट्यूब ने मुझे हर हजार व्यू पर 0.37 डॉलर का आरपीएम दिया है। और अगर हम इसे इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करें तो ये आपका बनेगा करीबन तीस रुपए। सो जैसा कि आपने देखा कि मेरी एक लॉन्ग वीडियो मुझे हर हजार व्यू पर तीस रुपए कमाकर दे रही है। लेकिन अब हम ये देखते हैं कि मेरी एक शॉर्ट वीडियो मुझे हर हजार व्यू पर कितना पैसा कमा कर देती है।
तो हम फिर से कंटेंट में आ जाएंगे और यहाँ से शॉर्ट्स को सिलेक्ट कर लेंगे और फिर से मैं अपनी मोस्ट वायरल शॉर्ट्स को सिलेक्ट करूंगा क्योंकि उसमें एग्जैक्ट डेटा होगा। अब यहाँ भी मैं उस वीडियो को सिलेक्ट करूंगा जो कि मेरे चैनल की मोनेटाइजेशन शुरू होने के बाद डाली गई है, जैसे कि ये वीडियो। अब हम इस वीडियो के एनालिटिक्स में चलते हैं। So as you can see कि अभी तक मेरी इस वीडियो में 26.9 के व्यूज हैं और अगर हम इसकी अर्निंग देखें तो अभी तक इन व्यूज पर मुझे 0.20 डॉलर्स बने हैं। अब हम इन्हें इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करें तो ये बनता है आपके 16 रुपए। और अगर हम आरपीएम की बात करें तो यूट्यूब ने मुझे शॉर्ट वीडियो के हर हजार व्यू पर 0.01 डॉलर दिए हैं, जिसे अगर हम इंडियन रुपीज में कन्वर्ट करते हैं तो ये एक रुपया भी नहीं बनता।